पूरा किया एक महीने का कारेकाल नाराज़गी को किया दूर लेकिन अभी भी कई चुनौतियां बाकी इसी महीने उत्राखन आएंगे बीजेपी के राश्टे देक्ष जेपी नड़ा के इंद्रेक रहमंत्री अमित्षा भी आट अगस्त को कर सकते हैं उत्राखन का दौरा मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने उक्सजन कंसेंट्रेटर को दिखाई है इनी जंडी बोले अगले चार महीने में करेंगे प्रोदेश का स्चत प्रतिशत त्रीका करण चले तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उत्राखन के मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी के कारेकाल की दरसल तीरत सिंग रावत के मुख्यमंत्री पत से हटने के बाद पुषकर सिंग धामी को उत्राखन का मुख्यमंत्री बनाए गया और अब पुषकर सिंग धामी ने बतवर मुख्यमंत्री अपने एक महीने के कारेकाल पूरा कर लिया है पुशकर सिंग धामी के मुख्य मंत्री बनने के बाद से ही उनके सामने कई तरह की चुनोतियां थी उनके एक महीने के कारेकाल में उन्होंने ये भी दिखाया है कि उन चुनोतियों से वो किस तरह से देरे देरे पार पा चुके हैं कई समस्याईं ऐसी उनके सामने थी, जिनको उन्होंने सुलजा लिया है। कई मंत्रियों को उनके पसंदिदा विभाग मिलते हैं, भारी बर कम विभाग मिलते हैं, यानि कि यह जो नाराजगी थी एक महिने के कारेकाल के दौरान, उसके बाद यह नाराजगी दोबारा कभी देखने को नहीं मिले, लेकिन क्या इसी तरह की स्तितियां आगे भी जारी यह कहवाना काफी मुश्किल है, क्योनकि अभी भी पुषकर सिंग धामी के सामने नाराजगी को लेकर काफी सारी चूनौतिया हैं, बात अगर करें कामकाज की, तो क्योंकि समाई पूशकर सिंग धामी के पास काफी कम है, इस एक महिने के कारेकाल में उन्हों ने यह दिख इसके अलाव अगर बात करें कामकाज की तो कुछ फैसले ऐसे भी रहे जिन पर सभी का ध्यान कया है चाहे इनमें जो हाल ही में कैबिने ने जो फैसले लिये थे जिसमें की प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी करने वाले चातर हैं उनको प्रोचसाहन राशी देने की बात ह या फिर जो पहले कैबिनेट की बैटेक में उन्होंने संकल्प से शुरुआत की थी उसकी बात हो कोविट प्रभावुत्वों के लिए जो राहत पैकेज 200 करोड रुपे का पैकेज जिसका एलान किया था उसकी बात करें या फिर जो चिकित साक शेतर के लिए 205 करोड के प पुषकर सिंग धामी ने एक तो नाराजगी को दूर करने का काम पारटी के अंदर अपने संक्ठन के अंदर सबसे महत पूर काम ये किया उसके अलाबा जो बाकी के उनके स्टेप रहे फैसले रहे नौकर शाही को लेकर ब्योरक क्रेसी में मुख्यमंत्री बनने के बाद ही उन्हों जिस तरह के बड़े बदलाव किये उससे भी उन्होंने ये दिखानी की कोशिश की है कि भले ही वो युवा हैं लेकिन फैसले लेने की शमता उनके अंदर है बैरहाल अभी मातर एक महिने का काम काज ही हुआ है आगे बहुत लंबा काम काज बाकी है और चुनोत्या पूर्ण कालिकों की कारेशाला का आयूजन किया जाएगा उसमें वो शामिल होंगे तो क्योंकि 2022 में विधान सभा के चुनाव होने हैं इससे पहले बीज़ेपी कारेसमीति की बैठके हुई है अलग-अलग जगों पर अलग-अलग बैठके होंगी इसका रोड में बीज़ कारेकरम तैय किया जा रहा है हालनकि जेपी नड़ा किस तारीक को देहरादून आएंगे उत्राखन आएंगे इसको लेकर अभी डेट फिक्स नहीं है लेकिन जो संभावना जताई जा रही है बीस या फिर इकिस अगस्ट को दून प्रबास वो कर सकते हैं इसके अलावा य कारेकरताओं की और तैयारियों का भी जाइजा लेंगे कि प्रदेश में बीजेपी की तरफ से क्या कुछ तैयारिया यहां पर की जा रही है वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें केंद्री ग्रहमंत्री अमिच्छा की तो अमिच्छा भी आठ अगस्ट को देहरादून आ सक सकते हैं यह बताया जा रहा है कि वो ITBB के कारेकरम के लिए पहले देरादून आएंगे उसके बाद उतरकाशी के निलांग घाटी का कारेकरम उनका बन सकता है हलांकि यह भी फिक्स नहीं है लेकिन सूतनों से जानकारी मिल रही है वो यही कहते है कि 8 अगस्ट को मसूरी की पहले तो ITBB अकादमी में केंद्रे ग्रहमंत्री अमिच्छा आ सकते हैं वहाँ पर एक कारेकरम में शिर्कत करेंगे उसके बाद सीमान तिजले उतरकाशी में वो जाएंगे जहां पर भी उनका एक कारेकरम तै हो सकता है तो इसके अलावा भी चुनाव को लेकर और 2022 में क्य आगे किस तरह से करवाई जाएगा उसको लेकर उन्होंने बयान दिया है दरसल मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने अपने कैमकारले से एक्सिस बैंक के दुआरा दी गई ऑक्सिजन कंसंट्रेटर को उन्होंने हरी जंटी दिखा कर रवाना किया इस दौरान उन्हों उनका लाब आमजन तक पहुँचे इसके लिए भी काम किया जाए धरातल पर इसी दौरान उन्होंने ये भी कहा है कि उतराखंड में अगले चार महीने के अंदर सरगार शत्र प्रतिशत फ्टीका करण करवाएगी यानिकि 100% वेक्सिनेशन चार महीने के अंदर करवाएग उनको शत्र प्रतिशत वेक्सिनेट करवाएगा यानिकि उनको शत्र प्रतिशत वेक्सिन लगाई जाएगी तो ये दावा भले ही मुख्यमंत्री ने किया हो लेकिन जो हकीकत है वो काफी दूर इससे नजर आती है क्योंकि काफी सारी चुनोतियां वेक्सिनेशन को लेकर ह जाएगा शत्र प्रतिशत ठीका करण किया जाएगा बैरहाल अब देखना ये है कि इस दावे में कितना दम सरकार के नज़र आता है तो चलिए बात कर लेते हैं आजादी के अमरित महुतसव की दरसल देश की 75 वी आजादी की वर्षगांट के मौके पर देश भर में सरकार के तहित अलग-लग कारेक्रम होंगे और इनहीं कारेक्रमों के समिक्षा मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने लिए है मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने अधिकारी को निर्देश दिये हैं कि जो आजादी का अमरित महुतसव है इसको सिर्व बड़े स्तर पर बरक प्रभावी रूप से ब्यवस्ता की जाएगी, आजादी के अमरित महुतसव का संदेश आम जन तक पहुंचे, इसकी प्रभावी रूप से ब्यवस्ता की जाएगा, स्वतमतरता संग्राम सेनानियों की और योजो उससे जुड़े विभूतियां हैं, उनकी जीवन पर प्रदेशनियों का आयुजन किया जाए, प्रदेशनियों को लगा जाए, लगू फिल्मों को बनाया जाए और मुख्य मंतरी ने ये भी कहा है कि हर घर जंडा कारिक्रम को लेकर भी प्रभावी कारियोजना तैयार करने के निर्देश मुख्यमंतर की तरफ से दिये गए हैं और एतिहासिक ये मौका रहे आजादी का जो अमरित महतस्वा मनाये जाएगा इसको गाउं गाउं तक मनाये जाए हर घर तक इसका संदेश जाए ये कोशिश की जाएगी य ये बाद मुख्यमंतर की द्वारा कही गई है तो चलिए बात कर लेते हैं CBSC के दस्वी के रिजल्ट की दरसल CBSC ने दस्वी का रिजल्ट जारी कर दिया है और इस रिजल्ट में इस बार के अगर हम बात करें तो देहरादून रिजन में 99.23 प्रतिशत ये रिजल्ट रहा ह दस्वी का CBSC का रिजल्ट रहा है कुल जो पंजीकरित चात्राएं थी 33,638 तेहरादून रिजन में थी जिसमें कि उतराखंड के सभी तेहराद जेल्ट जेले आते हैं और कुछ जेले UP के भी इस रिजन में आते हैं इस में से 33,475 चात्राएं उत्तिण हुई है यानि कि इ 54,188 उत्तिण चात्र हुए है इनका रिजल्ट चात्रों का रिजल्ट रहा है वो 99.04 पर्पेंटेज रहा है, यानि कि 99.04 पर्पषट हुए है, कुल मिलाकर कि 99.2 तेहरादून रिजन का रिजल्ट रहा है उत्तिण फराद हुए है या आकड़ा यह पिछले साल से 9.05 1 पर जाफा इस बार के इस रिजल्ट में देखने को बिला है सभी शाथ चात्रान को हमारी तरफ से भी धेर सारी शुब काम नाए आपका भवश उज्वल हो ये थी उत्राखन के भी तक के टॉप 5 कबरें खबरों को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके आप अपनी राई दे सकते हैं खबरों को देखने के लिए संभा 365 को सब्सक्राइब कर लिजे फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ तब तक के लिए ने मसकार